हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केंद्रीय विद्यालय की कक्षा वन का लॉटरी रिजल्ट आ चुका है। वो अभी जो एडमिशन प्रोसेस है वो चल रहे हैं, जिनका मेन लिस्ट में नाम आ चुका है वो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मैंने चैनल पे अपडेट कर रखी है, वहाँ पे विजिट करके देख सकते हैं। जिनका waiting list में नाम है उनको भी दुखी होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे waiting list वालों का भी एडमिशन होने वाला है। जी हाँ, अब आपको इस वीडियो में हम यही क्लियर करेंगे कि कितनी waiting list वालों का एडमिशन हो जाएगा, ठीक है, कितनी तक का नहीं होगा, कौन वेट करे या फिर दूसरे किसी स्कूल में एडमिशन करवा दें। तो इसी को लेके हम ये वीडियो लेके आए हैं। तो सबसे पहले यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट मिलते रहें। अभी बात कर लेते हैं उनका, जिन बच्चों का नाम waiting list में है तो उनका नाम देखिए यहाँ पे अभी इस जो मैंने एक लॉटरी रिजल्ट ओपन कर रखा है, आरटी लॉटरी रिजल्ट, इसमें आप देख सकते हैं कि 16 जो बच्चे हैं उनका कंफर्म लिस्ट में नाम है, उसके बाद waiting list स्टार्ट हो, स्टार्ट हो रही है। अब इनमें बहुत सारे बच्चे हैं जिनका waiting list वालों का भी क्लियर होगा नाम, कैसे होगा वो भी मैं बता देता हूँ। जो ऊपर जो दिए गए बच्चे हैं इनमें से यदि कोई इस पर्टिकुलर कैटेगरी में एडमिशन नहीं लेता है तो वो सीट वैकेंट होती जाएंगी और जितनी सीट वैकेंट हो जाएंगी उन्हीं पे एडमिशन होंगे। अब बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका दो दो तीन तीन स्कूल में नाम आ रखा है, चार चार स्कूल में नाम आ रखा है, तो एक बच्चा एक ही जगह तीन स्कूल में, सॉरी चार नहीं तीन ही स्कूल की चॉइस थी, तो तीन स्कूल में नाम आ रखा है, तो वो बच्चा एक जगह ही एडमिशन ले पाएगा, दो जगह उनको उसको सीट छोड़नी पड़ेगी। और ये विद्यालय का तो ये नियम है कि उनको जितने भी फॉर्म अप्लाई किए गए हैं उनको एज पर प्रायोरिटी उनको ड्रॉ में नाम तो निकालना ही पड़ेगा। तो उनका हो सकता है दो दो विद्यालय में भी नाम हो, और विद्यालय विद्यालय नहीं, आपको दो दो कैटेगरी में भी नाम मिल सकते हैं। तो इस तरह से अब जैसे कि इसमें 16 जो सीट्स हैं आरटीई की, अब आरटीई में हो सकता है इसमें से पाँच सात बच्चों का दूसरे स्कूल में आ रखा हो, दो तीन बच्चों का दूसरे कैटेगरी में नाम आ रखा हो, या फिर एक दो एडमिशन वैसे भी हो सकता है कि नहीं लेने के इच्छुक हों इस स्कूल में, तो उनका जैसे ही सीट वैकेंट होती जाएंगी, यहाँ पे दो चार पाँच दस तक जितने भी कंफर्म होंगे, एडमिशन कैंसिल होंगे, इतने ही सीट कंफर्म होती जाएंगी। अब जिसका waiting list बहुत ही ज़्यादा है, जैसे कि अब यहाँ आरटी में आप देखेंगे कि waiting list यहाँ पे दो सौ ढाई सौ तक भी जा रखी है। अब ये आरटी की दिखा रहा हूँ मैं ओनली, यहाँ पे 291। यदि इनकी बहुत ज़्यादा waiting list है तो वो वेट ना करें, वो अपने बच्चे का एडमिशन कहीं और करवा दें। जिसकी waiting list कम है उनके चांसेस हैं। अब देखिए एक और चीज़ पे डिपेंड करता है कि waiting list कन, वो कंफर्म होने का। दूसरा इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि उस पर्टिकुलर kendriya vidyalaya में कक्षा वन के कितने सेक्शन है।
यदि एक सेक्शन है तो मैक्सिमम 40 सीट होंगी, दो सेक्शन है तो 80 सीट्स हो जाती है। और कई कई kendriya vidyalaya ऐसे हैं जिसमें तीन तीन चार चार सेक्शन भी होते हैं, तो उनमें आपके चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होंगे तो उनमें waiting list यदि ऊपर जो जिसका कंफर्म लिस्ट में एडमिशन है वो यदि कैंसिल करते हैं तो नीचे वालों को मौका मिलता है। अब जैसे मैंने दूसरी लिस्ट खोली है जिसमें कि आपकी दूसरी जो कैटेगरी वन का है, यहाँ पे 46 तक इन्होंने कंफर्म एडमिशन दे रखे हैं। इसके बाद waiting list स्टार्ट किया है। अब इस 46 में लगभग पाँच सात बंदे दस बंदे तो ऐसे होंगे जिनका दूसरे स्कूल में भी नाम आ रखा होगा, दूसरी कैटेगरी में भी नाम आ रखा होगा। इनमें से मैंने एक दूसरी वीडियो बनाई थी जिसमें पूरा एनालाइज किया था इस रिजल्ट को, इस लॉटरी को। उसमें मैंने बताया था कि कैसे कैसे एक बच्चे का नाम दो दो लिस्ट में आ रखा है, दो दो स्कूल में आ रखा है। आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, उसमें आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब जैसे इसमें 46 सीट्स तो वैसे हैं, उसके बाद वेटिंग है 46 में से। अब इसमें बहुत ज़्यादा चांस है कि ये जो कैटेगरी वन वाले बच्चे हैं इनका waiting list क्लियर होने के, क्योंकि इनमें मैक्सिमम मतलब इसमें पाँच दस तक तो ईजिली कंफर्म हो जाएंगे। ठीक है, अब ये हम एकदम श्योरिटी से नहीं कह सकते कि सभी के कंफर्म होंगे, लेकिन इतने तो आराम से हो जाएगा। लेकिन इसमें भी मैं वही कहना चाहूँगा कि जिसका waiting list बहुत ज़्यादा है वो वेट नहीं करें। ठीक है, इसी तरह से और भी कैटेगरियाँ हैं, उनमें भी सेम यही चीज़ एप्लीकेबल है। यदि आपने लेकिन रिजल्ट नहीं देखा तो रिजल्ट ज़रूर चेक कर लीजिए आपको बच्चे का। रिजल्ट चेक करने की भी मैंने वीडियो डाल रखी है, दो तीन तरीके हैं जिसमें आप मेरी तरह पीडीएफ भी डाउनलोड करके रिजल्ट चेक कर सकते हैं। धन्यवाद।